हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे class 11 कक्षा 11 का विषय political science, राजनीति विज्ञान और राजनीति विज्ञान की आपकी जो पुस्तक है खंड ए, राजनीति विज्ञान के मूल आधार, उसकी इकाई एक का अध्याय दूसरा, जिसका नाम है राजनीति विज्ञान का परंपरागत व आधुनिक दृष्टिकोण। परंपरागत को व्यवहारवादी एवं आधुनिक को उत्तर व्यवहारवादी दृष्टिकोण भी कहते हैं। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं हमारा अध्याय व्यवहारवाद। तो हम देखेंगे कि व्यवहारवाद क्या है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद परंपरा परंपरागत राजनीति के विरोध में एक व्यापक क्रांति हुई। इस क्रांति को व्यवहारवाद नाम दिया जाता है। तो क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में क्या हुआ, एक परंपरागत जो राजनीति है उसके विरोध में एक बहुत बड़ी यानी कि व्यापक क्रांति हुई। इस क्रांति को व्यवहारवाद नाम दिया जाता है। अब हम देखेंगे कि व्यवहारवाद से क्या अभिप्राय है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में राज्य, समाज एवं मानव का व्यवस्थित अध्ययन विश्वविद्यालय स्तर पर प्रारंभ हो गया था। इस प्रकार के अध्ययन का सामान्य प्रचलित नाम सामाजिक विज्ञान था, किंतु इस नाम से भ्रम उत्पन्न होता था, यानी कि भ्रम उत्पन्न होता था, यानी कि लोग वहम वहम उत्पन्न हो जाता था लोगों के मन में। अतः सुविधा के लिए सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आने वाले संपूर्ण विषय के लिए व्यवहारवादी शब्द का प्रयोग किया जाने लगा। व्यवहारवाद या व्यवहारवादी उपागम राजनीतिक तथ्यों की व्यवस्था और विश्लेषण का ही एक विशेष तरीका है, जिसे द्वितीय महायुद्ध के बा-, बाद या पश्चात अमेरिकी राजनीति शास्त्रियों ने द्वारा विकसित किया गया। ऐसे किसे विकसित किया, किसने विकसित किया? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में अमेरिकी राजनीति शास्त्रियों द्वारा यह विकसित किया गया। अब हम देखेंगे व्यवहारवाद की परि-, परिभाषाएं। बच्चों, व्यवहारवाद की परिभाषाएं अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग शब्दों के द्वारा व्यक्त की है। तो हम देखेंगे व्यवहारवाद की परिभाषाएं। व्यवहारवाद के अर्थ को अच्छी तरह समझने के लिए विभिन्न विद्वानों द्वारा व्यवहारवाद की दी गई परिभाषाओं को समझना आवश्यक होगा। तो पहले हम देखेंगे कि डेविड ट्रूमैन के अनुसार, मतलब डेविड ट्रूमैन ने किस प्रकार, आ, व्यवहारवाद की परिभाषाओं को, परिभाषा को अपने शब्दों में व्यक्त किया है। तो व्यवहारवादी उपागम से अभिप्राय है कि अनुसंधान व्यवस्थित हो तथा उसका प्रमुख आग्रह अनुभविक प्रणालियों के प्रयोग पर ही होना चाहिए। ये कौन कहते हैं? डेविड ट्रूमैन कहते हैं। अब हम देखेंगे कि हीज यूलाउ के अनुसार व्यवहारवाद की परिभाषा क्या है? तो हीज यूलाउ कहते हैं, राजनीतिक व्यवहार के अध्ययन का संबंध राजनीतिक संदर्भ में मानव के कार्यों, रुख, वरीयताओं एवं आकांक्षाओं से है। अब हम देखेंगे डेविड ईस्टन ने व्यवहारवाद की परिभाषा किस प्रकार दी है। तो डेविड ईस्टन कहते हैं, व्यवहारवादी शोध वास्तविक व्यक्ति पर अपना समस्त ध्यान केंद्रित करता है। बच्चों, हमने देखा व्यवहारवाद की परिभाषाएं। अब हम देखेंगे कि व्यवहारवाद उपागम का विकास कैसे और कब हुआ है। व्यवहारवादी अवधारणा का जन्म द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हुआ। इसके जन्म और विकास में दो तत्व सहायक रहे। पहला, द्वितीय विश्व युद्ध से पहले का अनुभववाद एवं दूसरा, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान राजनीति शास्त्रियों के यथार्थवादी अनुभव। ऐतिहासिक दृष्टि से व्यवहारवाद का प्रारंभ बीसवीं शताब्दी के आरंभ में दिखाई पड़ता है। शिकागो विश्वविद्यालय के तीन विद्वान पीवी स्मिथ, चार्ल्स मेरियम तथा हेराल्ड लासवेल को व्यवहारवादी उपागम का संस्थापक कहा जा सकता है। मेरियम तथा लावेल के बाद David Easton, Arnold Holmel, Karl Deutsch तथा एडवर्ड सिल्स आदि ने व्यवहारवादी अध्ययन को आगे बढ़ाया। अब हम देखेंगे बच्चों की व्यवहारवाद के उदय के क्या-क्या कारण रहे हैं। व्यवहारवाद के उदय और विकास के लिए प्रमुख तौर पर जिन कारणों को उत्तरदायी माना जा सकता है उनमें परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष, अन्य सामाजिक सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा, द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव तथा नवीन अध्ययन पद्धतियों का प्रयोग आदि प्रमुख है। तो बच्चों, हम देख रहे हैं व्यवहारवाद के उदय के कारण है। तो क्या कारण रहा? पहला, परंपरागत अध्ययन प्रतियों अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष था, यानी कि जो परंपरागत जो अध्ययन पद्धति जो चलती आ रही थी उनके प्रति असंतोष असंतोष था, यानी लोग संतो, संतुष्ट नहीं थे उन पद्धतियों से। दूसरा, अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा, द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव, चौथा है नवीन अध्ययन पद्धतियों का प्रभाव। तो ये प्रयोग ये हमने देखे व्यवहारवाद के उदय के कारण। अब हम देखेंगे कि व्यवहारवाद के लक्षण तथा आधारभूत मान्यताएं। डेविड ईस्टन के अनुसार व्यवहारवाद की प्रमुख मान्यताएं या विशेष विशेषताएं इस प्रकार है, यानी कि ये इसकी विशेषताएं क्या है? नियमन, अप्रूव्ड है ये, सत्यापन, तकनीकों का प्रयोग, परिमाणकरण, परिमाणीकरण, क्रमबद्धीकरण, मूल्य निर्धारण, विशुद्ध विज्ञान एवं समग्रता। अब हम देखेंगे बच्चों व्यवहारवाद की आलोचना अथवा सीमाएं, यानी व्यवहारवाद के बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें भी हैं, लेकिन इसकी विशेषताएं भी हैं और इसकी आलोचना यानी कि इसकी कमियां भी है। तो व्यवहारवाद की अपनी अनेक दुर्बलताएं हैं जिनके कारण इसकी आलोचना की जाती है, जैसे राजनीतिक व्यवहार की गलत धारणा, प्राविधिक तकनीकों पर अत्यधिक बल, मूल्य निरपेक्ष अध्ययन संभव नहीं, अंतर्विरोध और अत्यधिक खर्चीली पद्धति।
अब हम देखेंगे बच्चों की व्यवहारवाद का योगदान तथा राजनीति विज्ञान में महत्व, और जो व्यवहारवाद है उसका राजनीति विज्ञान में क्या महत्व है ये हम देखेंगे। पहला है नए राजनीति विज्ञान की स्थापना करने में इसने बहुत मदद की है, यानी कि जब व्यवहारवाद के कारण नई राजनीति विज्ञान की स्थापना हुई है और उसका आधार व्यवहारवाद रहा है। राजनीति विज्ञान का वैज्ञानिकरण करने का प्रयत्न, विषय वस्तु में परिवर्तन हुआ है इसके कारण, और अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण की स्थापना भी, और क्या हुआ है, वैकल्पिक धारणाएं भी हमें मिली है। तो बच्चों, इस चैप्टर में हमने आपका जो अध्याय है राजनीति विज्ञान के आधुनिक और परंपरागत दृष्टिकोण, उसके कुछ टॉपिक्स पढ़े हैं। बच्चों, इसके कुछ जो टॉपिक्स बच गए हैं वो हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.